और अब आद जारखंट की कर लेते हैं देखिए आज सब की निगाहें जारखंट पर लगी हुई है जहाँ सीएम हिमन सोरिन की कुर्सी खत्रे में है आज राजयपाल का फैसला आ सकता है और इससे पहले राजनेते खलचल वहाँ पर बहुत तेज है बड़ी खबर ये कि आज सुबा ग्यारा बजे हिमन सोरिन के घर पर सयोगी पार्टियों की बैठक होगी इस बैठक में जे-म-म, कॉंगरेस और आरजयरी के विधायक शामिल होंगी बंद लिफाफे में चुनाव आयोग ने जो राय भेजी है उसने हेमन सरकार के लिए खत्रे की घंटी बजा दी है खबर ये है कि चुनाव आयोग ने हेमन सुरिन की सदस्सिता को रद करने के सिपारिश कर दी है आकरी फैसला राज जिपाल को लेना है जो आपकी सूचना है और जो पता चल रहा है और आपके माध्यम से और भी पुखता हो रहा है वो कि एलेक्शन कमिशन ने अपना पत्र जो है गवरनर साहब को भेज़ दिया है जिसको चोरी और सीना जोरी कहते हैं उनकी लिए एक बड़ा सबक है चुनाओ आयोग का फैसला क्या है इस बात की सूचना अभी सीएम आवास तक नहीं पहुची है चुनाओ आयोग की सिफारिश को लेकर राजिपाल रमेश वैश्य आज कोई बड़ा फैसला कर सकते हैं मिली जानकारी के मताविक हेमन सोरैन को जन प्रतिनीधी कारूर 1951 की धारा 9A उलंगन का दोशी माना गया है इसलिए उनकी सदस्यतार रद करने के सिफारिश की गई है मुख मंत्री रहते हुए अरश्टा चार है वह भी बड़ावा देने का काम किया है तो मुख मंत्री की जो 1951 नई नेके तरत की सदस्ता तो जानी चाहिए साथ ही साथ है जो एक करता इसको दिबार भी करनी चाहिए सोरेन की खुरसी पर खत्रा क्यों मंड़ा रहा है पूरा मामला समझी बीजेपी डेलिगेशन ने फरवरी 2022 में आरोप लगाया कि सोरेन ने राची के अंगड़ा में अपने नाम से खनन पट्टा लिया लिहाजा उनके विधान सभासद सिता रद करनी के मांग की गए मामला सीएम हेमंट सोरेन से जुड़े खनन वीज और शेल कंपनियों में उनके और उनके करीबियों के हिस्सेदारी से जुड़ा है आरोप है कि सीएम हेमंट ने अपने पद का दोरपयोग कर स्टोन की वेरी माइन्स अपने नाम आवंटित करवाली थी सोरेन परिवार पर शेल कंपनी में निवेश कर अकूद संपत्ति अरजित करने का आरोप है ये मामला सुप्रीम कोर्ट और चुनावायोग में गया चुनावायोग का फैसला राजपाल भवन तक पहुँच गया है लेकिन जेएमेम का सवाल है कि बंद लिफाफे का फैसला बाहर कैसे आया यदि सिल बंद लिफाफा है चुनावायोग का तो वो गवरनर साब उसकी पूष्टी करेंगे कोई सांसाद उसकी पूष्टी नहीं कर सकता और यदि सांसाद उस पे क्लेम करता है तो जो लॉब दी कोट है उसको अपना काम करना चाहिए सत्ता के गलियारों में ही है ये तैं है कोई सांसत के हवाले से नहीं कि जो चुनावायोग का फैसला है वो बंद लिफाफे में पहुँच गया है राजपाल रमेश बैस के पास आज ग्यारा से बारा बजे के बीच जो हमारे पुखता सूत्र बता रहे हैं क्योंकि ये पत्र पहुचने के बाद भी राजपाल रमेश बैस अपने अधिकारियों के साथ कल बैठक किये हैं और बैठक लंबी चली है आज सुबह भी बैठक होने वाली है जो राजभवन से हमारे सूत्र बता रहे हैं और ग्यारा से बारा बजे के बीच जो मैं कल से कह रहा हूँ एभी पिनियूस कल से ये कह रहा है कि तीन साल च्छै साल सदस्ता तीन साल या च्छै साल के लिए रद होगी बात अब उस पर अटक गई है और चर्चा उस पर हो रही है तो ये 11 से 12 बजे के बीच ये फैसला आएगा और इससे पहले जो है मुख मंतरी हिमंत सुरेन भी बैट कर अपनी पूरी रणीती बना लेना चाहते हैं और वो भी ये तैंकर लेना चाहते हैं कि अगर मैं नहीं तो कौन मुख मंतरी कौन इस पर भी जेमेम और महागडबंधन के तमाम साथ ही बैठक करके ये तैंकर ये बढ़ा सवाल है ये बढ़ा सवाल है ग्याने इंद्र और इसलिए प्रशांत अबारे सहयोगी जो हैं मुख मुख मंतरी के घर पर क्या हल चले कियो कि जिस तरह से ग्याने इंद्र भी बता रहे हैं कि पूरी कड़िया और सब कुछ पूरी स्थितिक आगे की क्या होगी उसको लेकर अभी से रणनीती तैयार करने में जुट गए हैं मुख मंतरी बिल्कुल बिल्कुल देखिए आदर्श जैसा ग्याने इंद्र बता रहे हैं सबकी नजर अभी फिलहाल जो पहले फैसला होना है वो राजभवन से होना है और राजभवन कब फैसला करेगा ग्याने इंद्र कह रहे हैं कि आज ही फैसला होने की उमीद है हलाकि जो चुनावीयों की सिफारिश है उसके बाद राजपाल कितने समय में फैसला लेंगे ये उसमें तैस समय सिमान नहीं होती है तो बिल्कुल राजपाल का जो फैसला आने वाला है जो मीडिया में खबरे चल रही है उसकी भनक जाहिर तोर पर उनको भी हैमन सोरेन को भी पता है और इसलिए अब से कुछ दिन पहले भी उन्होंने सभी अपने घटक दलों की विधायकों के जाथ बैठक की तो और आज 11 बजे मैं इस वक्त मुक्वंत्री आवास पर हूँ और यहीं पर सारे विधायकों की बैठक बुलाई गई है जेमेम के अपने उनके विधायक रहेंगे उसके लबा कॉंग्रेस और आरजेडी के जितने विधायक है उनको भी बुलाई गया है सभी संग जो महागरवंदन के विधायक है उनको बुलाई गया उस बैठक में और जि गटबंदन के निताओं के साथ उस पर जाहिर तोर पर बाचित कर लेना चाहते हैं अगर केवल डिस्क्वालिफाई किया जाता है तो ये माना जा रहा है कि हमन सोरेंद इस्तीफा देंगे और दुबारा फिर से मुखमंत्री बनेंगे और तमाम जितने उनके घटक दल के साथ हैं उनको समर्थन करेंगे लेकिन क्या कोई और भी फैसला आता है जिसका इशारह ग्यानेंदर कर रहे हैं तो अगर वैसा होता है तब क्या किया जाए तब प्लान अफैक्शन क्या हो उस पर आज की बैठक में चर्चा होगी तो 11 बजे मुखमंत्री निवास पर ये प्लान बैठक होगी जी अपर ये हमारे साथ और नजर भी बना कर रखिए कौन-कौन से लोग पहुंच रहे हैं क्या हाल चले ग्यानेंदर वैं आपका रूख कर रहा हूं तीन साल या छे साल का जिक्र आप ने किया क्या कुछ ऑप्शन हो सकते हैं अगर डिस्क्वालिफा साजा नहीं कर सकता हूं लेकिन ये सचाई है और ये बहुत पुक्ता सूत्र मेरे बता रहे हैं कि जो तीन साल और छे साल की बात है इस पर चर्चा होनी है और अगर वो होता है तो निश्चित तोर पर ये मानिये कि फिर मुख्यमंत्री तो हेमंत्स सोरेन नहीं रह अगर केवल सदस्ता रद्ध होती है तो 6 महीने में चुनाव लड़के दुबारा आ जाएंगे फिर से मुख्मंत्री बन जाएंगे तो कोई बहुत बड़ी बहुत बड़ा कारण नहीं होगा यह कहने का कि नहीं एक उस खनन मामले में इनको निर्वाचा नायोग ने फैसला दे दिया राजपाल नहीं यह कह दिया तो इनकी कुरसी चली गई यह पूरी कवायत देखे राजनीती समझने वाले यह जानते हैं कि केवल सदस्ता रद होने के लिए यह सब कुछ नहीं हो रहा है प्रावधान नियमों को पढ़ा जा रहा है और क्या क्या हो सकता है इस सामले पर बोल रहे थे तो जैमेम ने अभी भी आप हम एभी पी नियूस ने बाइट सुनाई कि जैमेम ने सवाल उठा दिया कि बंदली भाफे का आयोग का फैसला किसी सांसत को कैसे पता चल गया तो अभी फिलहाल लोग इससे बच रहे हैं और जैमेम के जो मंत्री हैं व अगर मान लीजे जो अभी तक सूत्र बता रहे हैं उस तरह से फैसला आता है उसी तरह से सब कुछ इस्तिती बनती है तो सीएम कौन हो सकता है इसको लेकर के भी कयासों का दौर तो चल रहा है जारकन के अंदर यह आपका सवाल मुझसे है पसांद जी से जाने इंदर आप से ही सवाल जी देखें ऐसा है कलपना सोरेन की बात चल रही है कलपना सोरेन को सीएम बनाया जा सकता है लेकिन सबसे एहम सवाल की कलपना सोरेन के नाम की सहमती क्या जो आपके घटक दल है उनकी सबकी होगी जो आप कहेंगे वही सब मान लिये जाएंगे क्योंकि एक दर्जन करीब ऐसे विधायक हैं जे-म-म कॉंग्रेस से जो अलग-अलग राग अलापते रहते हैं और जब किसी को यह उसर मिल जाए और वो समझ जाए कि इसका इसकुरू थोड़ा ढीला हो रहा है या कहीं किसी भी पैमाने पर यह थोड़ा कमजोर साबित हो रहा है तो ऐसे में सब की महतोकांच्छा जागती है तो अभी सीबू सोरेन हो सकते हैं कलपना सोरेन या सोरेन परिवार से लता सोरेन बसंद सोरेन कौन होगा या इसके अलग कोई और होगा इस पर देखिए यह जो बैठकों का द पैताओं से भी बात हो रही है उनके महासचीव से बात हुई मंत्रियों से भी बात हुई जो कि जहारखंड सरकार में है वो यह कह रहे हैं जब तक फैसला ना जाए एबन सोरेन से एबीपी निउस के एसक्लूजिव बात हुई तो उन्होंने कहा कौन कह रहा है मतलब अगर जी एमेम की माने तो कुछ हो ही नहीं रहा है सब कुछ ठीक चल रहा है वो फैसला आ जाए उसके बाद धीरे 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 अब चूकी प्रसान जी मुखमंतिन निवास में हैं अंदर की ख़बर क्या आती है गटक दल के लोग क्या निर्न लेते हैं मंसुरेन क्या कहते हैं इ क्या आल चले एक और दूसरा कोई रास्ता नजर आ रहा है हिमन सुरिन के सामने क्योंकि सूत्रों के तरफ से जो बाते आ रही है उसको देखकर तो लगता नहीं है जी देखे आदर्श कानूनी स्थिति ये है कि चुनावायोग ने एक रिपोर्ट भेजी है गवर्नर को गवर्नर उस पर फैस्ता लेंगे संभवता आजी फैस्ता ले लेंगे तो डिस्क्वालिफिकेशन होगा ये मिनिममम ये माना जा रहा है और ऐसी अटकले हैं कि ये तो होगा ही ये तो चुनावायोग ने सिफारिश भेजी है क्योंकि याद रखी आदर्श कि गवर्नर चुनावायोग की सिफारिशों से बंधे हैं जो भी चुनावायोग की प्रफिट का मामला सामने आया और उसमें चुनाव आयोग ने एक रिपोर्ट भेजी है और उसमें ये माना जा रहा है कि चुनाव आयोग ने कम से कम उनकी विधाय की उनको डिस्क्वालिफाइग करने का की सिफारी जरूर की है तो अगर के प्रशांत आपको बीच में रोक कि सियासत में होता है वो आप तक पहुंचाते रहेंगे